राजिस्थान में लूप भीशन गर्मी का अलट 46 डिग्री के पार जाये का टेंपरेचर 17 जिलों में जुलसाईगी गर्म हवाएं जैपुर सहीत राजिस्थान में मंगलवार से तापमान में 2-3 डिग्री सेल्सेयस की बड़ोतरी देखी जा सकती है इसी के साथ प्रदेश के चार संभागों में लूप और भैंकर गर्मी का अलट जारी किया गया है वैदा डिपार्टमेंट के मुताबिक अगले कुस दिनों तक मौसम सूखा रहेगा और सूरज की तेज धूप और गर्म हवाएं लोगों को जुलसाएंगी बीकानेर जोतपुर जैपुर भरतपुर संभाग के जिलों में अधिक्तम तापमान 46 दिग्री सेल्सियस के पार जा सकता है इन इलाकों में हीट वेव के चितावनी भी जारी की गई है वहीं 26-28 अपरल तक भरतपुर अलवर धौलपुर करॉली टोक सवाई माधुपुर बूंदी कोटा बीकानेर श्रीगंगा नगर चूरू जुनजुनू जोगपुर पाली जाल और बार्डमेर जैसलमेर में लू चलने का अलट जारी किया गया है इस दोरान गर्म हवाओं की स्पीर 30-40 किलोमीटर प्रती घंटा रहने का अनुमान है हीट वेव चलने के साथ ही अगले कुछ दिनों तक मौसम सूखा हीट बना रहेगा अधिक्तम तापमान में बडोतरी की संभावना भी बनी रहेगी प्रदेश में सूमवार को सरवार्दिक तापमान बासवाड़ा में 45.2 बाडमेर में 45.2 डिग्री सेल्सियस और चित्तरगर में 19.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ है हाला की अधिक्तम तापमान 40.8 डिग्री सेल्सियस रहा जैपुर में अधिक्तम तापमान 40.9 और न्यूनतम तापमान 26.5 डिगरी सेलसियस रहा हवाओं के कारण आधी भी चलने की संभावना है आगामी दिनों में जोदपुर पालिक जैसल मेर बाड मेर बीकानेर श्री गंगानेगर जुन जुनु चूरू अलवर टॉंक सवाई माधोपुर दौसा और जैपुर के आसपास के छेत्रों में तथा मैदानी भागों में धूल वरी हवाएं चल सकती हैं जादातर जगे आसमान साफ रहेगा किसानों को फसलों की बार बार सी चाई करने की सला भी दी गई है देखते रहे देशतार तक ने उस संपूर्ण खबर तीकी नजर